Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के इस वीडियो का जो टॉपिक है, जो सवाल है, वो ये है कि हमें अपने Bike या Scooter के इंजन को कब खुलवाना चाहिए, कब और किस बीमारी की वजह से, किस प्रॉब्लम की वजह से हमें Half Engine या Full Engine का काम कराना चाहिए। देखो, सिंपल सी बात तो ये है कि हालांकि मैं सभी mechanic की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन कुछ कुछ mechanic ऐसे होते हैं जो कि अपने फायदे के लिए जब इंजन में इंजन को खुलवाने की जरूरत नहीं भी होता तब भी कस्टमर को ये राय देते कि भाई ये प्रॉब्लम है, आपको इंजन खुलवाना पड़ेगा, इंजन का काम करवाना पड़ेगा। बहुत से लोग इस झांसे में फंस जाते हैं, तो आप mechanic के झांसे में नहीं फंसे। इसके अलावा आपको mechanic बेवकूफ नहीं बनाए, इसके लिए मैं आपको इंजन से जुड़े हुए दस ऐसे मेजर इश्यूज के बारे में आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं, जिसके वजह से आपको अपने Bike या Scooter के इंजन को खुलवाना चाहिए, इंजन का काम कराना चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखें। साथ ही फ्रेंड्स, रिसेंटली मैंने एक नया चैनल बनाया है MTH Shorts के नाम से। इस चैनल पर आपको गाड़ी से जुड़ी हुई सभी जानकारी जस्ट सिक्सटी सेकंड्स में शॉर्ट्स जरिए मैं आपके सामने रखने वाला हूं। उस चैनल पर आपको बहुत सारे ऐसे यूनिक और नए कंटेंट मिलने वाले हैं जो कि मैंने अभी तक इस चैनल पर अपलोड भी नहीं किया है। तो उस चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले। जो चैनल का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। चलिए, जो पहला मेजर इशू है वो है एक्सेसिव Engine Oil कंजम्पशन। देखो, अगर ऐसा हो रहा कि आपके Bike या Scooter में जो Engine Oil है, जिसे बहुत से लोग मोबिल भी कहते हैं, इसकी क्वांटिटी बार बार कम हो जा रही है। आप जब भी चेक कर रहे हो, दो दिन, चार दिन, पांच दिन, दस दिन में आप देख रहे हो कि Engine Oil कम हो गया है। जब आप टॉपअप भी कर रहे हो, थोड़ा सा ऊपर से Engine Oil डाल भी दे रहे हो, उसके बाद भी थोड़ा दिन में चेक कर रहे हो तो भाई Engine Oil कम हो जा रहा है। अब ये हो सकता है कि Engine Oil का लीकेज आपके इंजन के अंदर में हो रहा है। यह भी हो सकता है कि कई अलग अलग कारणों से जो Engine Oil है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में चला जा रहा है और पेट्रोल के साथ वहां पे जल भी जा रहा है। तो अगर Engine Oil वाला प्रॉब्लम आएगा, बार बार जो Engine Oil कम हो जा रहा है, तो कई बार इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इंजन को खुलवाना पड़ता है। तो आप खुलवा सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसको ठीक करने के लिए इंजन को खुलवाना कई बार पड़ जाता है। चलिए, जो दूसरा प्रॉब्लम है वो है क्रैंकिंग इशू। कई बार ऐसा होता है कि जब आप अपने Bike या Scooter के इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश करते हो तो क्रैंकिंग ही कंप्लीट नहीं होता। आसान लफ्जों में समझाना हो तो जब आप सेल्फ से स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो, सेल्फ का प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आपने चेक भी करवा लिया, बैटरी भी सही है, सेल्फ मोटर भी सही है, लेकिन इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा, आप सेल्फ बार बार मार रहे हो, क्रैंकिंग ही नहीं हो रहा है। इसके अलावा आप किक अगर दिया गया तो आप किक से भी कोशिश कर रहे हो बार बार, किक तो सही से काम कर रहा है लेकिन क्रैंकिंग ही नहीं हो पा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए कई बार इंजन को खुलवाना पड़ता है, क्योंकि यहां पे हो सकता है कि आपके Bike या Scooter के इंजन के अंदर में मैकेनिकल फेलियर हो सकता है। Piston, piston ring, connecting rod, cam shaft, crank shaft या टाइमिंग चेन वगैरह हो गया, या बेयरिंग हो गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिनमें किसी न किसी एक पार्ट का फेलियर की वजह से या एक से ज्यादा पार्ट्स के फेलियर की वजह से भी ये प्रॉब्लम सामने आता है। तो अगर क्रैंकिंग हो ही नहीं रहा, crankshaft घूम ही नहीं रहा, तो इस प्रॉब्लम को भी दूर करने के लिए कई बार जो हमारे इंजन है उसे खुलवाना पड़ता है। तो आप खुलवा सकते हो बेफिक्र होके, ठीक है। अब जो तीसरा मेजर इशू है वो है नॉकिंग एंड प्री इग्निशन वाला इशू। मैं आपको समझाता हूं ये क्या है।
कई बार क्या होता है कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में Power स्ट्रोक के टाइम पे Spark Plug से स्पार्क निकलने से पहले ही एक्सेसिव हीट की वजह से जो कंबशन है वो जल जाता है। कई बार जब Spark Plug से स्पार्क निकलता है तो इवन तरीके से जो मिक्सचर है वो नहीं जलता है, अनइवन तरीके से जलता है, नॉकिंग का आवाज भी इंजन के सिलेंडर के अंदर से बार बार आते रहता है। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी कई बार इंजन को खुलवाना पड़ता है, कई बार इसके लिए हेड का काम कराना होता है। तो इसके लिए भी आप इंजन को खुलवाओगे तो आपके साथ बेवकूफी नहीं की जा रही, आप इस बात का ख्याल रखें। अगला मेजर इशू है लॉस ऑफ Power. मैं आपको समझाता हूं। देखो कई बार क्या होता है कि इंजन सही से Power ही प्रोड्यूस नहीं कर पाता, आप जितना एक्सेलेरेटर ले रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपका इंजन Power प्रोड्यूस नहीं कर रहा, आपको स्पीड वगैरह नहीं मिल रहा है। लेकिन इस प्रॉब्लम के लिए अगर आप डायरेक्ट इंजन को खुलवा दोगे तो आप बेवकूफी कर रहे हो। जो इंजन सही से Power नहीं प्रोड्यूस कर रही है कई अलग अलग कारणों से होता है, जैसे कि हो सकता है कि एयर फिल्टर बहुत ज्यादा जाम है, हो सकता है कि कार्बोरेटर सही से काम नहीं कर रहा, अगर एफ आई Bike है तो हो सकता है कि फ्यूल इंजेक्टर में प्रॉब्लम है, हो सकता है कि जो मोटर वगैरह वहां पे प्रॉब्लम है। तो कई बार बाहरी कारणों से भी इंजन Power सही से प्रोड्यूस नहीं करता और इस चक्कर में बहुत से लोग क्या करते हैं कि डायरेक्ट इंजन को खुलवा देते हैं। अगर बाहरी कारणों में प्रॉब्लम नहीं है, आप सब कुछ चेक करा चुके हो, इश्यू अगर तो इश्यू को चेक करा चुके हो, तो अगर आप देख रहे हो कि इसमें प्रॉब्लम नहीं है तो ही इंजन को खुलवाना चाहिए, क्योंकि कई बार इंजन के अंदर के भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स की वजह से इंजन सही से Power प्रोड्यूस नहीं कर पाता है। कई बार इसके लिए आपको सिलेंडर जो हेड है या फिर जो इंजन का ब्लॉक है कंप्लीट सिलेंडर बोर हो गया, इनमें काम कराना पड़ता है तब जाके इंजन सही से Power प्रोड्यूस करता है। कई बार टैपेट वगैरह का भी प्रॉब्लम होता है जिसके वजह से Power लॉस का शिकायत होता है। कई बार जो वाल्व्स है, इंटेक वाल्व, एग्जॉस्ट वाल्व, इनमें प्रॉब्लम होता है, उसके वजह से Power लॉस का शिकायत देखने को मिलता है। तो अगर Power लॉस हो रहा है, इंजन सही से Power प्रोड्यूस नहीं कर रहा, तो इस केसेस में भी आपको इंजन को खुलवाना पड़ सकता है। अब जो अगला प्रॉब्लम है वो है एक्सेसिव व्हाइट स्मोक। अगर आपके Bike या Scooter के साइलेंसर से मफलर आप देख रहे हो कि बहुत ज्यादा मात्रा में धुआं निकल रहा है, और इसका कारण क्या हो सकता है? कारण तो यही है कि भाई इंजन के सिलेंडर के अंदर में पेट्रोल के साथ Engine Oil जो मोबिल है वो भी मिक्स हो जा रहा है, वो भी जल रहा है, जिससे आपको धुआं दिखाई दे रहा है। तो कई बार इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी इंजन को खुलवाना पड़ता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अभी तक अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा ले। अब जो अगला मेजर इशू है वो है ओवर हीटिंग। हालांकि जो ओवर हीटिंग है वो कई अलग अलग कारणों से होता है। मेजर कारण तो यही है कि भाई एक तो इंजन के कंबशन चैम्बर है वहां पे जो टेम्परेचर है जो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। इसके अलावा जो इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स है इनका आपस में जो फ्रिक्शन है, घर्षण है, वो बढ़ा हुआ है। इसके अलावा ये भी चांसेस होता है कि आपके Bike में कोई भी कूलिंग सिस्टम दिया गया है, air cooling, oil cooling, liquid cooling, वो कूलिंग सिस्टम सही से काम नहीं कर रहा है। खैर रीजन जो भी हो, लेकिन अगर ऐसा हो रहा है कि आप थोड़ा भी चला रहे हो और इंजन बहुत ज्यादा गर्म हो जा रहा है, आपने Engine Oil को चेंज करा के भी देख लिया, अच्छी क्वालिटी के इंजन को डाल के भी देख लिया, आपने कुछ मेजर चेंजेस को और किया, लेकिन अगर आप देख रहे हो कि प्रॉब्लम दूर नहीं हो रहा है, तो इस ओवर हीटिंग वाले प्रॉब्लम को भी दूर करने के लिए कई बार इंजन को खुलवाना पड़ता है। अब अगला जो मेजर इशू है वो माइलेज का। सडनली अगर आप देख रहे हो कि माइलेज एकदम से ड्रॉप हो गया है, यहां पर आप ध्यान देना, माइलेज ऐसा नहीं कि माइलेज ड्रॉप हुआ तो इंजन खुलवा लो, ये बहुत बड़ी बेवकूफी हो सकती है। माइलेज तो देखो कई अलग अलग कारणों से, इंजन के अंदर छोड़ो, इंजन के बाहर के कई अलग अलग कारणों से माइलेज ड्रॉप हो जाता है। चक्के में हवा कम है, व्हील फ्रीली मूव नहीं कर रहा, चक्का जो है वो जाम है, अगर जो चेन है वो चेन सेट सही से काम नहीं कर रहा, और भी एयर फिल्टर हो गया, कार्बोरेटर हो गया, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिनका अगर प्रॉब्लम होगा बाहर से प्रॉब्लम होगा तो भी माइलेज ड्रॉप होता है। खैर फिर भी आपने बाकी चीज़ों को चेक कर लिया, बाहरी चीज़ को चेक कर लिया, आपने सेटिंग वगैरह भी करा लिया, लेकिन आप देख रहे हो कि माइलेज ठीक हो ही नहीं रहा। तो इसलिए माइलेज वाले प्रॉब्लम को भी कई बार दूर करने के लिए आपको इंजन का काम करवाना पड़ता है, खास करके बहुत पुरानी गाड़ियों में, खासकर जो सिलेंडर बोर हो गया, piston piston ring हो गया, और भी जो वाल्व की सेटिंग हो गई, टैपेट क्लियरेंस हो गया, कुछ और चीज़ों का काम कराना पड़ता है। हालांकि ऐसा नहीं कि एकदम से माइलेज ड्रॉप हो इंजन खोल दो, माइलेज ड्रॉप हुआ यानी कि और भी जो मैंने पॉइंट्स आपको बताए, जो मैंने गलतियां बताई आपको, जो प्रॉब्लम्स बताए, वो भी क्रिएट हो चुके होंगे, तो आपको जो इंजन है वो खुलवाना पड़ सकता है। अब अगला जो पॉइंट है वो है टू मच वाइब्रेशन। अगर आपके Bike या Scooter का इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है और बहुत ज़्यादा नॉइज़ भी क्रिएट कर रहा है, वाइब्रेशन ये भी हो सकता है कि जो हमारा चेसिस है उसमें प्रॉब्लम हो, जो हमारा इंजन है उसकी जो फिटिंग है उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। खैर वो तो बाहरी बातें हो गई, लेकिन अगर वाइब्रेशन ज़्यादा है, इंजन के अंदर में नॉइज़ ज़्यादा है, इंजन के अंदर में पार्ट्स के टकराने तक का आपको आवाज़ आ रहा है, तो कई बार इस तरह के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी Half Engine Full Engine का काम कराना पड़ता है। अब अगला जो दो पॉइंट ये इंटरेस्टिंग है, देखो अगला जो है वो है क्लच प्लेट। कई बार क्लच प्लेट जल जाता है, तो क्लच प्लेट का जलने के लिए ऐसा नहीं कि आपको इंजन का काम कंप्लीट कराना है, आप जो क्लच की असेंबली है उसे चेंज करा सकते हो, उसे चेक करा सकते हो, ये भी एक पॉइंट हो गया जिसमें इंजन का काम कई बार कराना पड़ भी जाता है। और एक और इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया वो है गियर बॉक्स। तो कई बार गियर शिफ्टिंग में या गियर का प्रॉब्लम होता है, तो आपको कंप्लीट इंजन तो नहीं लेकिन गियर बॉक्स साइड का जो है वो काम कराना पड़ता है। तो ये दस ऐसे मेजर इशू है जिसके वजह से कई बार आपको अपने Bike या Scooter के इंजन को खुलवाना पड़ता है, आपको खुलवाना भी चाहिए अगर आपने चेक कराया, सही जगह पे चेक कराया। और मैं खास करके आपको राय देना चाहूंगा कि अगर जब इंजन खुलवाने की बात होती है ना, तो आप कम से कम दो से तीन मैकेनिक में जरूर से चेक करा लेना। कई बार ऐसा नहीं कि एक मैकेनिक के पास गए और उसने बोल दिया कि भाई ये प्रॉब्लम है, आप उसे खुलवा लो। मैं आपको राय दूंगा, हालांकि जो ट्रस्ट वर्दी मैकेनिक है आप हमेशा उससे काम कराते हो, या ऑथराइज सर्विस सेंटर वाले भी कई बार झूठ बोलते हैं, इस चक्कर में मत रहना कि भाई ऑथराइज सर्विस सेंटर है तो हमेशा काम वहां सही होगा, ऐसा नहीं है। तो आप खुद का भी नॉलेज को रखो, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया ताकि इन पॉइंट्स को आप समझो कि हाँ ये मेजर इशू आ रहा है, बाहरी चीज़ों को चेक कर चुके हैं, ठीक नहीं हो रहा, तो फिर मुझे इंजन खुलवाना पड़ेगा। तो आप इंजन खुलवा सकते हो, Half Engine Full Engine का काम करवा सकते हो। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.